ऑस्ट्रेलिया में भारत का है दबदबा जारी। ऑस्ट्रेलिया के PM-11 भी भारत से हारी। रेड बॉल में तो हरा चुके हैं, अब है PINK BALL से बारी। ऑस्ट्रेलिया में जाकर के भारत डोमिनेट कर रही है। भारत को अभी हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं है। भारत पहला टेस्ट मैच जीतने के बाद दूसरा टेस्ट मैच जो एडिलेड में डे नाइट टेस्ट मैच है, PINK BALL से टेस्ट मैच है, उससे पहले ऑस्ट्रेलिया के PM-11 से अभ्यास मैच रखा था। दो दिनों का अभ्यास मैच था, लेकिन बारिश हो जाने के कारण एक दिनों का किया गया और दोनों साइड छियालीस छियालीस ओवरों का मैच हुआ। भारत टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला करती है और भारत के गेंदबाज अभी जबकि इस अभ्यास मैच में बुमराह गेंदबाजी भी नहीं किए हैं, सिराज और harshit rana ने मिलकर ऑस्ट्रेलिया के PM-11 को 240 रनों पर ऑल आउट कर दिया। हालांकि ऑस्ट्रेलिया PM-11 के तरफ से कोस्ट्रान साइन ने शानदार शतक जड़ा, अभी 19 साल का लड़का है, लेकिन भारत की गेंदबाजी, भारत की बल्लेबाजी परचम लहराती हुई नजर आ रही है। PINK BALL test से भी भारत एडिलेड में 6 दिसंबर से उतरने वाली है। PINK BALL test शुरू होने से पहले अभ्यास करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आपको याद होगा भारत पिछली बार एडिलेड के टेस्ट में ही, PINK BALL test में ही, डे नाइट के टेस्ट में ही मात्र 36 रनों पर ऑल आउट हो गई थी। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार भारत पुख्ता तैयारी के साथ गई है। पहला मैच जीतने के बाद आत्मविश्वास से लबालब है भारतीय टीम। ऑस्ट्रेलिया का बॉडी लैंग्वेज थोड़ा सा डाउन जरूर होगा क्योंकि वो पहला मैच पर्थ में हार चुके हैं। रोहित शर्मा पहुंच चुके हैं ऑस्ट्रेलिया। अगले मैच में आपको रोहित शर्मा कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, लेकिन रोहित शर्मा का फॉर्म अभी भी भारत के लिए चिंता का विषय है। हालांकि इस अभ्यास मैच में अभी भी ओपनिंग स्लॉट में केएल राहुल और यशस्वी जायसवाल को ही उतारा गया है और दोनों ने शानदार फॉर्म भी दिखाया है। 50 प्लस रनों की पार्टनरशिप फिर हुई है। PINK BALL test में खास करके बल्लेबाजों को बहुत ही सघनता से, बहुत ही जांच पर रख के क्रिकेट खेलना होता है, क्योंकि PINK BALL test में और रेड बॉल टेस्ट में आकाश और पताल का अंतर होता है। हालांकि सारे बल्लेबाजी और सारे गेंदबाजों का दबदबा रहा है, अच्छा प्रदर्शन रहा है। 4 विकेट harshit rana ने साहब ने लिए हैं, अपने बैक टू बैक ओवर में बैक टू बैक विकेट लिए हैं। सिराज को 2 विकेट मिले हैं, वॉशिंगटन सुंदर ने विकेट लिए हैं, रविंद्र जडेजा को भी विकेट मिला है। सारे अभ्यास जम करके किए हैं, बशर्ते ऋषभ पंत और विराट कोहली साहब ने बल्लेबाजी नहीं किया है, जसप्रीत बुमराह ने गेंदबाजी नहीं किया है। मतलब ये लोग अभ्यास में जाना नहीं चाह रहे थे या नहीं गए होंगे, कहीं चोट उट लग जाता तो परेशानी बढ़ सकता था। इसीलिए आज भारत इस मुकाबले को भी 6 विकेटों से जीत लिया है। जब भारत की बल्लेबाजी आई 240 रनों पर ऑल आउट करने के बाद ऑस्ट्रेलिया PM-11 को भारत के शानदार बल्लेबाजी के कारण 46 ओवर पूरा मैच भारत खेली, 5 विकेट गिरे और दो सौ सत्तावन रन भारत ने बनाया।
45 रनों की पारी यशस्वी जायसवाल ने खेला। शुभमन गिल शानदार टच में नजर आ रहे थे। शुभमन गिल की वापसी तय है अगले टेस्ट मैच में। 50 रनों की पारी उनको उन्होंने भी खेला और रिटायर्ड आउट हुए, मतलब चले गए छोड़ करके दूसरे बल्लेबाजों को दिए मौका। राहुल साहब ने 27 रन बनाए, उन्होंने भी रिटायर्ड आउट हुए। रोहित शर्मा मात्र 3 रन बना करके आउट होते हैं। नीतीश रेड्डी ने भी 42 रन, वाशिंगटन सुंदर ने भी 42 रन बनाया। 27 रन की पारी आपको रविंद्र जडेजा ने खेला है। कुल मिलाकर के भारत अभी तक PINK BALL test में भी अभ्यास मैच में अच्छा प्रदर्शन की है। इससे ये कयास लगाए जा रहे हैं कि एडिलेड टेस्ट भी हम लोग डोमिनेट करते हुए नजर आएंगे। अब आप PINK BALL test और red ball test match, pink ball और रेड बॉल, इन दोनों में अंतर क्या होता है? तो इन दोनों में बहुत अंतर होता है साहब। रेड बॉल का जो सीम होता है, जो सिलाई होता है, वो 15 से 20 ओवर के बाद धंसने लगता है, अंदर धंस जाता है, मुलायम हो जाता है बॉल, बल्लेबाजों को खेलने में आसानी हो जाता है मात्र 15 से 20 ओवर के बाद। सीम होता है, लेकिन जितना PINK BALL सीम होता है, स्विंग होता है, उतना रेड बॉल नहीं होता है। PINK BALL चमकीला ज्यादा होता है। PINK BALL का जो सीम होता है, जो सिलाई होता है, वो 40 से 50 ओवर तक भी वो ऐसा का वैसा ही रहता है। तो PINK BALL खेलने में बल्लेबाजों को परेशानी ज्यादा होता है। रेड बॉल बॉलर का जब टप्पा पड़ता है तो बल्लेबाज को दिखता है कि मेरे यहाँ मेरे तरफ आ रहा है या बाहर जा रहा है, आसानी से देख लेते हैं। लेकिन PINK BALL देखने में परेशानी होता है, क्योंकि PINK BALL जब टप्पा खाता है तेज गेंदबाज का, तो वो और ज्यादा तेजी से बल्लेबाजों की तरफ जाता है। तो PINK BALL खेलना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। और PINK BALL से आप जनरली प्रैक्टिस भी नहीं करते हैं, आप जनरली तो रेड बॉल से प्रैक्टिस करते हैं, तो आपको तो हैबिट रहेगा नहीं PINK BALL खेलने के। इसी के कारण PINK BALL के पहले अभ्यास मैच रखा जाता है और ज्यादा से ज्यादा लोग अभ्यास करते हैं, क्योंकि एक मैच खेलने के बाद फिर पता नहीं कब PINK BALL से टेस्ट खेलना होगा। और PINK BALL जब भी होगा तो डे नाइट होता है, तो दिन में तो बल्लेबाजी, बल्लेबाज आसानी से बल्लेबाजी कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही रात होता है, दूधिया रोशनी आता है, उस पर जब इतना चमकदार बॉल जो PINK BALL होता है, ज्यादा और चमकने लगता है, इस कारण से और परेशानी होने लगता है बल्लेबाजों को। और यही कारण है कि भारत PINK BALL से ही 36 पर ऑस्ट्रेलिया में ऑल आउट हुई थी। लेकिन अब की बार ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। हम लोग अब की बार डोमिनेट कर, भी कर रहे हैं, पिछले बार भी किए थे, लेकिन PINK BALL test अगर हम लोग जीत जाते हैं तो हम लोगों का सीरीज जीतने का चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और जीतना ही होगा, क्योंकि पॉइंट्स टेबल में उथल पुथल होने लगा है डब्ल्यूटीसी के। अब ऑस्ट्रेलिया 3 नंबर पर चली गई है, 2 नंबर पर साउथ अफ्रीका आ गई है, और साउथ अफ्रीका को 3 मैच बचे हुए हैं और तीनों मात्र उनका कमजोर कमजोर टीम से मैच है। श्रीलंका को एक मैच हरा दी, एक मैच और श्रीलंका से है जो उनके घर में है, और 2 मैच बांग्लादेश से है बांग्लादेश में। तो एक साइड से तो हमको लग रहा है कि डब्ल्यूटीसी के फाइनल में साउथ अफ्रीका जा रही है, तो भाई दूसरे साइड से तो इंडिया को अगर जाना है तो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराना होगा।
तो भारत के लिए अभी और ज्यादा खुशखबरी है कि भारत के सेक्रेटरी थे जयशाह साहब, अब आज से वो आईसीसी के चेयरमैन बन गए हैं। आज से उन्होंने अपना कार्यभार संभाल लिया है और कार्यभार संभालने के साथ ही ये भी फैसला आ गया है कि चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में न होकर के हाइब्रिड मॉडल पर होगा, भारत पाकिस्तान नहीं जाएगी। ये कंफर्म न्यूज है, इसका फैसला हो चुका है। पाकिस्तान के पीसीबी भी इस बात को एग्री किया है कि ठीक है, हम हाइब्रिड मॉडल पर खेल लेंगे। वो भले बहुत ज्यादा पहले बकबक बकबक कर रहे थे कि ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, हाइब्रिड नहीं होने देंगे, स्थगित कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। पाकिस्तान को मानना पड़ा है, पीसीबी को मानना पड़ा है, लेकिन उन्होंने भी दो शर्तें रखा है हाइब्रिड मॉडल को लेकर। एक शर्त कि आप हमारा रेवेन्यू बढ़ाइए, पैसा तो तुम्हारा तो बढ़ ही जाएगा, गरीब देश हो तो पैसा तो बढ़ा दिया जाएगा। दूसरा जो शर्त रखा है कि जितने भी आईसीसी के टूर्नामेंट इंडिया में होंगे उस सभी टूर्नामेंट हाइब्रिड मॉडल पर होंगे, हम भी इंडिया नहीं जाएंगे। पाकिस्तान का यह कहना है। इस बात को भी आईसीसी ने मान लिया है, लेकिन बाद में क्या होगा किसको पता है। अभी फिलहाल चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल पर ही होने जा रहा है। तो जयशाह साहब को हार्दिक बधाई आईसीसी के चेयरमैन बनने के लिए और भारतीय टीम को हार्दिक बधाई ऑस्ट्रेलिया के PM-11 को हराने के लिए। अब देखना है भारत जो 6 दिसंबर से एडिलेड में सेकेंड टेस्ट शुरू होने वाला है डे नाइट, उसमें कैसा प्रदर्शन रहता है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद।